Hello students, welcome back to Code to Seve Academy. तो आज हम लोग किसी इसी क्लास टेम के सर्कल चाप्टर को स्टार्ट परने हैं. तो इस चाप्टर में हम लोगो सबसे पहले एक तब बेसिक से समझना होगा कि सर्कल होता क्या है, सर्कल से हम लोगो क्या काम है, तो ऐसे चीजों को हम लोग सिखेंगे, है ना, तो चली शुरू करते हैं. तो सबसे पहले सर्कल का डेफिनिशन को समझना चाते हैं, तो सर्कल का डाइग्राम को देखना पड़ेगा. यह जो circle का diagram है, इसमें हम लोगो क्या दिख रहा है, हम लोग को 2 point दिख रहे हैं, हम लोगो क्या दिख रहे हैं, तो सबसे पहले मानते हैं यह point के बारे में, ठीक है, मान की चलते हैं हमारे पास एक point दिया हुआ है, और इस तरीके के बहुत सारे points है, इस तरीके के बहुत सारे सब्सक्राइब लेके चलते हुप हुप है यह जो फॉयंत है नहीं है पॉइंट को रहरा है यह पॉइंट भी क्या हो रहा है इस तरीके के जितनेश्चंत के बारे में अगर हम बात कर रहे हैं जिनका प्रोपाटी क्या है कि इस फिक्स बांड से उनका डिस्टेंस उस तक का R है, तो हम लोग क्या कहेंगे, हम लोग बोलेंगे कि यह जितने भी पॉइंट से इनका collection हो है, एक circle बनाएगा, क्या बनाएगा, एक circle बनाएगा, यही है इसका definition, definition क्या कहता है, a circle is defined as the locus of a point, locus of a point मतलब क्या, इन सभी points का समू, collection, ठीक है, a locus of a point which moves in a plane in such a way that its distance from a fixed point is always constant, its distance from a fixed point is always constant, let us suppose it is R, समझ में आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, चलिये, तो हम लोग को क्या बोला, the fixed point is called the center of the circle, यह जो fixed point अम लोग को दिख रहा है, इसे center of the circle कहते हैं और इसे और से रप्रेजन करते हैं, clear है, चलिये, and the constant distance is called the radius of the circle, यह जो constant distance हम लोग R दिखा रहे हैं, यह constant distance क्या है, इसे हम लोग radius पढ़ते हैं, ठीक है, चलिये, अब यह जो अपना हमारा circle हो गया, यह हमारा circle हो गया, इस circle में, अगर हम लोग को पूस दिया जाए कि इस circle को लिखेंगे कैसे mathematically, तो mathematically हम लोग circle को किस तरीके से लिखते हैं, C bracket O, R, ठीक है, इससे लिखेंगे, C bracket O, R, ठीक है, इसमें O हमारा center को denote कर रहा है, R हमारा radius को denote कर रहा है, और C हमारा circle को denote कर रहा है, तो एक circle एक center और radius के through ही बनाया जा सकता है, इस कारण से यह हमारा representation हो गया, किसी भी circle को दिखाने का, ठीक है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, अब हम लोगो को क्या करना है, अब हम लोगो पढ़ना है concentric circles के बारे में, अगर हम लोगो ध्यान से देखना है, तो हम लोग क्या सोच सकते हैं, कि मान लेते हैं हमारे पास एक circle है, और एक और circle है, इनका radius fixed है, radius fixed है मतलब क्या, इसका distance मान लेते है, R1 है, और इसका distance मान लेते है, R2 है, अलग-अलग radii है, लेकिन center हमारे fix'. तो अगर रहे पास बहुत सारे subgroup है .2 subgroup या फिर 2x5esten जान तो और वह radius जो ऐ अलग-अलग या और 9-4 बनेंगे की बीस्तों सारे circles कैसे जी कह़ाएंगे centric circles एक के ओपर एक से clear है इसके बाद हम लोगों क्या पढ़ना है concurrent circles जैसा कि नाम हम लोग देख रहे है concurrent concerned का मतलब क्या होता है super impossible मतलब एक कि ऊपर x fix हो जाए तो माल लेते हैं कि मेरे पास एक circle है Tit crisp radius r है और मेरे पास एक और circle है एक का फिर से radius सेमी फार्मेट में होंगे मतलब एक ही जैसे होंगे हूं बहू एक जैसे होंगे मतलब क्या है कि एक दूसरे के ऊपर क्या हो जाएगा सुपर इंपोज हो जाएगा समझ में आ रहा है इसका मतलब क्या है कि वो दोनों सर्कल कैसे हो जाएंगे इकवल हो जाएंगे तो दो सर्क क्यों होते हैं कि उनका radius सेम है अगर radius सेम है तो अब्वेसा बात है जो circle बनेगा वो क्या होगा वो वो आवे सेम होगा है ना चलिए तो दो circle को हम लोग concurrent तभी बोल सकते हैं जब उनके पास सेम radius हो और हम लोग सिंश दो radius यह दो से ज्यादा radius के बारे में बात कर रहे हैं इसकारण से हम लोग word यूज कर रहे है रेडिया रेडियाई क्या है एक प्लूरल पॉम में radius word है जलिए चलिए आगे बढ़ते हैं अब हम लोग को पढ़ना है circumscribed circle circumscribed circle circumscribed circle का मतलब होता है एक ऐसा सकल्ड जो क्या हो पॉलिगं के वर्टिसेज को टच करते हुए जो है बने, जैसे फॉर एकजामपल अगर आम लोग यह देखें यह हमारा एक ट्राइंगल है, ट्राइंगल का एक पॉलिगन है, एक थ्री-साइड पॉलिगन है, यह त्री-साइड़ इनको टॉच करते हैं जब कोई एक circle बने तूश circle को हम लोग क्या कहेंगे circumscribed circle क्या कहेंगे circumscribed circle तो अगर हमको पॉलीगन दिख रहा है और पॉलीगन के सारे वर्टिस को टच करते हुए को एक सर्कल बन रहा है तो अल्वेज क्या होगा तो इसा रोग के आपको ध्यान में रखना है ऐसा नहीं किसी ट्राइंगल मिले तभी आप ऐसा सुचिएगा कोई भी पॉलीगन हो तो उसका जितना वह सारा वर्टिस व है अगर कोई सर्कल बन रहा थो सर्कल कैसा सर्कल होगा circumscribed circle, कैसा circle होगा circumscribed circle, clear है, ठीक है, congruent circles के बारे में तो हम लोग पढ़ लिए, अब आगे, अब बात आता है, inscribed circle था, ठीक है, circumscribed में क्या देखे, polygon का vertices को touch कर रहा था circle है, polygon का vertices को touch कर रहा था, लेकिन अगर polygon के sides को touch करने लगे कोई circle, तो हम लोग क्या कहेंगे, उस तरीके के circle को inscribed circle कहेंगे, for example, देखे, ये एक triangle था हमारा, इस ट्रेंगल में जब vertices को touch कर रहा था, तो वो क्या बन रहा था, circumscribed circle, लेकिन जब यहां पे sides को touch करते ले एक circle बन रहा है, तो हम लोग क्या देखने को मिल रहा है, इस तरीके का circle को हम लोग कहेंगे, inscribed circle, क्या कहेंगे, इन्सक्राइब से लेखेर है अब यहां पर यह भी बात और यहां पु स्कूरि हो रहा है और भी डिज़े क्या हैацию नहीं देखा कि तो क्या कोईकिक वॉटर्डी लेटरल हो गया यह जो quadrilateral है, quadrilateral भी हमारे एक polygon हो गया, तो इस polygon के जितने भी sides थे, उनसे भी touch करते हुए, एक circle हमारा बन गया है, एक circle हमारा बन गया, तो overall नहीं कहा कहा, कि यह circle क्या होगा, inscribed circle होगा, क्या होगा, inscribed circle होगा, clear है, कोई दिकत नहीं है, तो कितना भी बड़ा polygon हो, कोई भी polygon हो, अगर उससे एक circle बन जा रहा है, उसके sides को touch करते हुए, तो ऐसे circle को हम लोग क्या कहेंगे, inscribed circle, clear है, कोई दिकत नहीं है, चाह लिए, अब बात आता है, quad का, quad किसे कहते है, एकदम basic से चल रहा है हम लोग, quad किसको कहते है, तो बोला, the line segment joining any two points on the circumference of a circle, is called quad of a circle, सबसे पहले circumference के बारे में जानते है, circumference क्या है, यह outer boundary, कि जितने भी points का collection था न, यह सारे points मिला करके, जो outer boundary बना रहे है, यह हमारा क्या है, circumference है circle का, यह हम लोग classic से circumference में किसी भी 2 points को, किसी भी 2 points को, अगर एक line segment connect कर रहा है, अगर एक line segment connect कर रहा है, इसको हम लोग क्या कहेंगे, quad कहेंगे, यह ऐसे भी हो सकता है, यह ऐसे भी हो सकता है, ठीक है, जरूरी नहीं कि वो सीधा हो, तेडा सीधा कुछ भी हो सकता है, ठीक है, तो कॉट का मतलब क्या है कि आउटर पेरिमेटर को दो पॉइंट पे टच करें और एक लाइन सेगमेंट हो अब वो लाइन सेगमेंट जैसा भी हो इधर से जाए ऐसे जाए कहीं से भी जाए उससे कोई मतलब नहीं है बस ध्यान हम लोगों को इतना रखना है कि यह सिर्फ पर ही टच होना चाहिए ख्यानमे रहेगा पर तो समझ में आ गया कि यह जो हमको खॉड दिख रहा है यह दो कोई पर टच तो कर रहा है लेकिन साती साथ ये दो तो अगर कोई एक ऐसा Quad है, जो सेंटर से पास करें, उसे हम लोगव डाइमेटर बोलते हैं, उसके लिए कि Special नाम दिया गया है, क्या है वो? क्लियर है और डाइमेटर क्या होता है यह रेडियेस था हमारा यह भी रेडियेस था हमारा तो रेडियेस प्लस रेडियेस इस एक्वल टू तू आर तो डाइमेटर क्या हो जाएगा तू इंटू रेडियेस तो हम लोग रेडियेस को हम लोग क्या बोल सकते हैं डाइमेटर ब लोग जब कुशिंस बनाने जाएंगे वह लोग को बहुत सारे चल्रफ का जुरूद तो वह सारे प्रोपेटी स्के बारे में भी और पढ़ेगे कर रहे हैं कि अहां से सुनिएगा वह पर्पेंडी कुलर लाइन कर रहे है ठीक है मतलब यह 90 डिगरी गिवन है तो हम लोगों क्या बोला इड्ट बाइसेक्स दा और ना क्या बोला यह जो परपेंडीकुलर लाइने जो पॉट की तरफ आ रहा है वह always क्या करेगा? कॉड को bisect कर देखे तो पहले एक दब simply देख लेते हैं किस तरीके से हम लोग सोच सकते हैं कि ये कॉड को कैसे bisect करेगा कि अब हम लोग prove कर लेते हैं एक बार क्या कर रहे हैं? किस point को तो center को हम A से join कर दिया और center को हम 20 से join करें, ठीक है? अब join करने के बाद क्या पता चला? ये तो हमारा radius है, हम लोग जानते center और जो भी circumference में कोई एक point है उन दोनों के बीच का distance क्या होता है? एक fixed distance होता है, constant distance होता है जो कि आर होता है, तो ये radius है और हम लोग को ये given है परपेंडिकुलर लाइन, याट मिस 90 डिगरी है ये दो चीज़ क्लियर हो गया के साथ-साथ हम लोग को ये मालूम है कि ये line always fixed है तब ये दोनों triangle के लिए हम लोग को दिख रहा है, तो अगर इन दोनों triangle में हम congruence लगाने का पूसित करें, आन लेते हैं, हम लिखते है in triangle pao and triangle pbo हम लोग को क्या देखने को मिलेगा हम लोग को सबसे पहले देखने को मिलेगा ये angle हमारा 90 है ना, हम लोग क्या लिख सकते हैं angle apu is equal to angle bpo is equal to 90 degree और ये हम लोग को पहले ही बोल दिया गया है ना, ये हम लोग को पहले ही बोल दिया गया है तो ये 90 degree हो गया अब क्या है अगर हम लोग ध्याल से देखने, देखने, 90 degree दिख रहा है ये सोच सकते हैं, क्योंना हम लोग RHS पर try करें है ना RHS मतलब राइट आंगल हाइपोटेनेस एंसाइड हम लोग देख रहे हैं राइट एंगल हम लोगों मिल गया और रेडियस दोनों का एक्वाल है मतलब हाइपोटेनेस भी हम लोगों मिल रहा है अम लोग क्या लिखेंगे नेक्स पार्ट में हम लोग लिखेंगे क्यों ब सकता है यह वी करने यह चाहिए का अब अब यह यह बोल सकते कि यह जो इस आइड हो सकता था या तो यह साइड हो सकता था अब यह अब यह यह में रूग को प्रूभी आइड वोना है, बाइसेस्ट ता कॉर्ट का मतलब क्या है, यह लाइन एक्वली डिवाइड कर देगा, मतलब AP इस इकल टो P B, हम लगों को प्रूवी करना है, तो अपनलों को लेना होगा, ओपी हमारा क्या है common sided दोनों triangle के लिए हम लोग क्या लिखेंगे op is equal to po common side है ना हम लोग को क्या पता चला हम लोग को पता चला कि यह ट्राइंगल टी ए ओ कोंगुरेंट है ट्राइंगल की बीओ से पाई आरेचेस कोंगुरेंट से क्लियर है समझ में आ रहा है चले अब यह कोंगुरेंट तो हो गया कोंगुरेंट हो गया अब लोग असानी से बोल सकते ए पी बाई सीटी लोग बोल सकते है न इस इंपलाइज क्लियर है तो अब लोग आसानी से बोल सकते हैं तो अब पर्पेंडिकुलर लाइंग अब क्यों सा पर्पेंडिकुलर लाइन है ओपी और यह ओपी क्या कर रहा है पाई सेक्स तक वाड़ पी पाई सेक्स तक वाड़ पी लेर है समझ में आ रहा है चले आगे वह तो हम लोग अभी तक यह पता चलिया कि अगर कोई पर्पेंडिकुलर लाइन है वो किसी कॉर्ड पे जा रहा है तो उस कॉर्ड को क्या करेगा इकुवल हाफ्स पे डिवाइड कर देगा या तो फिर उस कॉर्ड को वह बाइसे कर रहा है एक्स्ट प्रोपर्टी है एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉन फॉम दे सेंटर आप दे सर्कल अभी आ पर वो रहा है एक स्ट्रेट लाइन है जो हम लोग सेंटर से ड्रॉ कर रहा है किस लिए है तो बस्ट कउड Is okay को वाइसेक करने के लिए इसको इक वाइड करने के लिए एक स्ट्रेट लाइन बनाएं कुछी ही तो टरीके से bनाये कि यह AB chord को divide कर दिया equal equal halves अब क्या बोल रहा है which is not a diameter और यह बोल दिया AB ऐसा नहीं कि यह diameter है AB को बोल दिया diameter नहीं है AB को क्या बोला यह diameter रही है मतलब center से pass नहीं कर रहा है AB कहीं दूसरे जगा का chord clear है अब यहाँ पर क्या बोला is that right angles to the chord यह जो OM है जो straight line था 90 degrees यह आमयों को prob करना है तो simply हम लगों क्या कर सकते हैं हम लोग déima का system कैसे अपना हिए हम लोगो 90 degree प्रूब करना है जाते यह आप है है ना हम लोगो क्या करना है 90 degree प्रूब करना है अब हम लोग क्या देख सकते है ये रेडियस है ये भी रेडियस है क्या दिख रहा है ये दोनों कॉमान है हमारा दोनों ट्रेंगल में है तो ओवरॉल हमनों क्या बोल सकते है क्या हो जाएंगे यह दोनों क्या बोल सकते यह एंगल के बराबर होगा अब यह जब एक स्ट्रेट लाइन है यह एक लाइन सेग्मेंट और यह एक स्ट्रेट लाइन ही और दुनों equal है तो अबेस सब आते क्या हो जाएगा यह एंगल और यह एंगल एंटीडिग्री हो जाएगा है ना कुछे लिए प्रूब करते हैं इन ट्रेंगल के एम ओ एड़ ट्रेंगल के एम लोगों क्या क्या देखने को मिला AU is equal to OB is equal to radius of the circle और OM is equal to MO as part और हम लोगो क्या मिला AM is equal to MB क्या वहन है ना क्या बोल सकते हैं तर्ज प्रेंगल AMO प्रेंगल BMO प्रेंगल BMO प्रेंगल B अब यह प्रेंगल हो गया तो मोग आसानी से बोल सकते हैं इस इंप्लाइज एंगल AMO अब अब्रेंगल AMO अब्रेंगल AMO is equal to अब्रेंगल BMO यह एंगल AMO BMO मत आसानी और यह प्रेंगल होगा अना इंप्रेंगल श्रींगल AMB श्रींगल ए अम बी इस आ गश्टाइट लाइंग इस इंप्लाइज आगर एम इंघ्ड इंगर पिए नियर के क्लियर है समझ में आ रहा है कुछ नहीं करना पहले कॉंगुरेंट दिखाएंगे साइड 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 से कॉंगुरेंट हो जाएगा यह दोनों एक्वल हो जाएगा और हम लोग जानते हैं इन दोनों एंगल का सम 180 अब यहां पर नोट क्या है ग्रेटर इस दिस्टेंस फॉम डिस्टेंस अब जब का लेंदगा अब जब का लेंदगा तो यह दिस्टेंस क्या होगा Там बाहिस होगiau है अब जब modal साइज तो यह डिस्टेंस क्या हो रहा डिस्टेंस जा एकड़ ज्या रहा फर स्मॉलर्ल है है ज्यान में है आगे पड़े एक स्पार्ट में चलते हैं यह इक और इंप्चल दिस्टेंस का है एकुवल कोड़ सफसे करें इप्पट दिसंटर पॉरा दुट एकुवल है दो कॉड है और वो उसको बोल रहा है यह सेन्टर से ओल्वेज रिक वल्र दिस्टेंस में हो और मै होती है हम लोग क्या कर रहे हैं एक ट्राइंगल बना रहे है OMA और एक ट्राइंगल बना रहे हैं O NC तिक है। अभी हमको क्या बोल ले के लिए बोला है? हम लोग को बोला है यह OMA is equal to O n-proops का कैसे कर सकते हैं इसके बारे हम सोचते हैं यह तो given यह 90 degree है और यह भी पता हमको यह radius है यह 90 degree है यह radius है यह भी 90 degree है और यह radius है यह चीज़ हम लोगो clear है और अगर यह quad है और यह perpendicular line है तो अभी हमने property पढ़ा कि कोई भी perpendicular line क्या करता है हमनों क्या बूल सकते हैं हमनों को am मिल रहा है और am is equal to mb हो जाएगा cn is equal to nd हो जाएगा लेकिन इससे कोई काम नहीं बनेगा हमारा हमनों क्या करेंगे यह एंगल और यह एंगल वर्टिकली opposite यह एंगल का concept है अलब हम overall क्या कर रहे है ध्यान से देखिएगा यह एंगल और यह एंगल वर्टिकली opposite angle से एक्वल और यह radius यह radius और यह 90 डिग्री यह 90 डिग्री अब हम लोग को क्या दिखा यह 90 डिग्री यह एक एंगल हुआ फिर यह वर्टिकली ओपोजिट यह एंगल से एक्वल और यह radius मतलब एंगल एंगल साइड के थ्रूंग लोग क्या कर सकते हैं हम लोग इन दोनों triangle को congruent proof कर सकते हैं तो देखते हैं हमको क्या proof करना है हमको proof करना है this om is equal to on देखते कैसे proof कर सकते हैं क्याoure खिर आटिखते हम की लोग को क्या मिल रहा है सुआं से पहले अम लोग हो को मिल रहा है यह एंगल एंगल को पता है के बाद हम लोगों क्या मिल रहा है एंगल है ऑर यह कैसे एंगल से वर्टिकली ओ पॉजित एंगल से एंगल से है वर्टिकली ओपॉजित एंगलस एंगलस है और अम लोगों को क्या मिल रहा है वे इस इक्वल टू और यह इक्वल क्यों है तो कि दोनों रेडियस अब दी सर्कल है कि अब इतना हो गया तो हमको क्या दिखा एंगल एंगल साइड के थू यह दोनों ट्राइंगल कॉंगुरेंट होगी कि हम लोग आसानी से बोल सकते हैं तर्ज ट्राइंगल एंगल एंगल साइड कि अधी से हमें दोनों ट्राइंगल को आपस में क्या कर दिया और जब यह दोनों कॉंगुरेंट प्रूव हो गए तो अर्म आराम से बोल सकते हैं ओ एकटियान देना तो उनको क्या पता चला अगर दो इकवल है अगर दो कोड्स इकवल है तो इनका परपेंडिकुलर डिस्टेंस अल्वेज एकवल अब जो है एक और प्रोपेटियम को यहां तो दिया गया है क्या मेरे पास दो कोड्स है इनका इस्टेंस से अल्वेज एकवल है अमनों को गीवन है क्यान से दिखेगा काम वही करते हैं हम लोग यह हमारा रेडियस हो गया यह हम लोग को इकवल दिया हुआ है और यहां पे वर्टिकल यह ओपोजिट अंगल है क्यान से दिखेए साइड एंगल साइड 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 से हम लोग क्या बता सकते हैं यह दोनों कॉंगुरेंट अगर यह दोनों कॉंगुरेंट है तो अब वैसा बात है am is equal to cn हो गा बाइ पीस और साथी सात अगर अीस बाम होगा गा और यांसे अगर हम लोग देखें ता हम लोग ज्यानते हैं अब हम लोगों ने पढ़ाता यह जो पर्पेंडिकुलर लाइन होता है वो फॉर्ड को दो इस्टे में डिवाइड करता है ना यह अगर अब के बराबर पहले से मतलब 2 of am क्या है मेरा अब है असानी से बोल सकते है यह हमारा सब्सक्राइब करेंगे करने के बाद यह में लिखेंगे और उसके बाद फिर हम लोग दोनों तरब कुछ से करेंगे 2m is equal to 2cn होगा और प्रोपर्टी हम लोग जानते कि कोई भी पर्पेंडिकुलर लाइन है वो अल्वेस कॉड को क्या करता है हाफ हाफ में डिवाइट करता है या फिर बाइसे करता है तो am is equal to mb हो जाएगा cn is equal to nd हो जाएगा उस प्रोपर्टी के थू तू am is equal to 2cn जो है हमारा वो अब लोग तुछ से एकबाट राइट है के बाद के बाद हम लोग को लाश्ट प्रोपर्टी जो पर्ट का पढ़ना है वो सिर्फ यह है there is one circle and only one which passes through three given points not in a straight time लेते हैं मेरे पास थीनої क्यांति हैं एक यह कियां है कि हिए ass अधिस जीदर नहीं हो सका हुआ सेम डेडियस का यह चीज हम लोग को प्रूफ करना होगा यह आगे आपको फर्दर क्लासेज में जिसे जैके जैसे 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 सारा चीज पढ़ा लेंगे के बाद इसका प्रूफ बताएंगे यह अभी उतना ज्यादा इंपॉर्टेन नहीं आप लोगों के लिए यह मतलब एक प्लस फैक्टर आप समझ सकते हैं कि अगर आपको एक्स्ट्र में सीखना है तो आप इस थियोर्म को सीख सकते हैं इसमें टाइम लगेगा इसलिए मैं इसका थियोर्म का जो प्रूफ है वो बाद में अपलोड करूँगा कि आप लोग अच्छे तरीके से सीख सके और ज झाट सकते हैं